नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ सत्यम गौर। आज पूरे देश में कोरोना महामारी से जूझ रहा है। आपको बता दें कि इसी के साथ पड़ोसी देश जो है Pakistan भी अन्य देशों की तरह इस वक्त कोरोना महामारी से जूझ रहा है। और ऐसे में आपको बता दें कि पिछले दिनों एक खबर आई थी कि भारत अपने पड़ोसी देश यानी कि Pakistan को फ्री में भारत निर्मित जो वैक्सीन है उसे सप्लाई करेगा। लेकिन आपको बता दें कि Pakistan की तरफ से आए ताजा बयान में यह साफ होता प्रतीत हो रहा है कि वह भारत से वैक्सीन आयात कराने में के मूड में अभी नहीं है। दरअसल Pakistan विदेश कार्यालय के प्रवक्ता जो हैं वो जाहिद हफीज चौधरी ने एक साप्ताहिक मीडिया ब्रीफिंग के दौरान बताया है कि कोरोना से बचने के लिए भारत से वैक्सीन आयात करने की Pakistan की अभी कोई योजना नहीं है। और ऐसे में आपको बता दें कि उन्होंने कहा है कि अभी दोनों देशों के बीच वैक्सीन खरीद का कोई भी समझौता नहीं हुआ है। चौधरी ने आगे बताया है कि वैक्सीन के लिए बने अंतर्राष्ट्रीय गठबंधन गावी ने Pakistan के समक्ष वैक्सीन लेने का प्रस्ताव रखा है। और वहीं आपको बता दें कि Pakistan गावी से वैक्सीन लेने पर विचार कर सकता है। बता दें कि गावी वैक्सीन से जुड़े एक अलायंस है और जिसमें जिनमें दुनिया भर के करीब आधे बच्चों को दुर्लभ और खतरनाक संक्रामक रोगियों को बचाने के लिए टीकाकरण किया है। महामारी के इस दौर में इस अलायंस ने Pakistan की मदद की है। रिपोर्ट की माने तो इससे पहले सितंबर महीने में Pakistan को वैक्सीन देने पर समझौता हुआ था। माना जा रहा है कि इसके लिए Pakistan कोरोना वैक्सीन लेने पर विचार कर सकता है। फिलहाल आज के लिए अभी इतना ही। देखते रहिए Aaryaa News का डिजिटल प्लेटफॉर्म।